क्या आपको ये पता है कि सूरज की रोशनी धर्दी तक पहुशने के लिए 8 मिनट और 20 सेकंड लगाती है क्योंकि सूरज उतना दूर है लेकिन ये रोशनी 8 मिनट और 20 सेकंड पहले नहीं बलकि 40,000 साल पहले बनी थी चलिए देखते कैसे सूरज में रोशनी बनती है केंद्र में न्यूकलियर फ्यूजन के वज़े से और ये केंद्र की रोशनी सता तक आने के लिए कई रास्तों से गुजरती है जिसके लिए उसको 40,000 साल तक लग जाते हैं और सता से धर्दी तक आने के लिए 8 मिनट और 20 सेकंड तो अगर आप अभी घर के बाहर जाके अपने हाथ के तरफ देखे तो आपके हाथ पे वो रोशनी बढ़ रही है जो तब बनी थी जब स्टो ने चल रहा था और इंसानों ने यूरोप में एक कदम भी नहीं रखा था 40,000 साल पहले